हेलो बेटा, कैसे हो? पढ़ रहे हो ना? पढ़ना ही चाहिए क्योंकि जीवन की लड़ाई में पढ़ाई बहुत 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 इंपॉर्टेंट, इसलिए पढ़ते रहना चाहिए। मैं पीएम सर आपका बायो टीचर फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं भारत के सबसे बेहतरीन online as well as offline educational platform Physics Wallah पे। तो आइए आज आपके लिए हम लेके आए हैं एक समरी लेक्चर जो रहेगा BLOOD CIRCULATION के ऊपर। NEET के अंदर आपका ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जिससे बेटा दो क्वेश्चंस तो एक्सपेक्टेड रहते ही रहते हैं, वहां से ये आपको मदद करेगा। मतलब इस दो क्वेश्चन की यहां पर हम तैयारी करेंगे इस समरी लेक्चर में। समरी मतलब इसको अपन फटाफट निपटा भी सकते हैं, लेकिन I hope मैं इसको आपको थोड़ा सा डिटेल में दे दूंगा, थोड़ा सा प्रॉपर वे में दे दूंगा, ताकि ये समरी भी आपको बहुत कॉन्सेप्ट आपके क्लियर करने में मदद कर सके। ओके, सो let's start बेटा the topic summary blood circulation. अब BLOOD CIRCULATION ये जो टॉपिक है बेटा, ये हमारे बुक में क्या दिया है, सर्कुलेशन मतलब रेस्पिरेशन एंड BLOOD CIRCULATION इस नाम से दिया गया है। इसको हमने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था। तो इसके अंदर का जो BLOOD CIRCULATION का पोर्शन है, इस पोर्शन को आज हम यहाँ पे टच करने जा रहे हैं, मतलब इसको बेटा पढ़ने का प्रयास करेंगे। ओके, तो समरी लेक्चर है, समरी लेक्चर भी होगा तभी आपको बहुत ही बेहतरीन पद्धति से इसको एक्सप्लेन करने का मेरा प्रयास रहने वाला है, क्योंकि पीएम सर जब भी कोई कॉन्सेप्ट पढ़ाते हैं तो उसको डिटेल में लेके जाते हैं, मतलब जाते हैं, थोड़ा फास्ट होगा लेकिन बेटा आपके लिए बहुत ही बेहतरीन साबित होने वाला है। अगर आप सीईटी एस्पिरेंट हो, अगर आप NEET एस्पिरेंट हो, तो both of those people can sure from this topic. Okay, यहां से आपके क्वेश्चन को आप यहां सॉल्व करने का प्रयास कर सकते हो। तो आज के लिए इस टॉपिक के हमारे लिए टारगेट पॉइंट्स क्या है, तो आज हम यहाँ पे क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं। तो सबसे पहले अपन देखेंगे बेटा what is mean by transportation, types of blood circulation, blood vascular system, यहाँ पे है बेटा blood pressure, electrocardiogram, limbic system and disorders. तो ऐसे कुछ यहाँ पे पॉइंट्स है जिसको आज अपन यहाँ पे डिटेल में पढ़ने की कोशिश करने वाले हैं। Okay, so first of all you should know what is mean by transportation, what is the main motto of blood circulation, what is the main expectation of blood circulation. So हमारे बॉडी में BLOOD CIRCULATION का मेन एक्सपेक्टेशन क्या है, तो बेटा न्यूट्रिएंट, वेस्ट मटेरियल, गैसेस का ट्रांसपोर्टेशन करवाना। अब ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है, तो हमारे बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट के पास वहां पे कुछ चीजें लेके जाना, इसको अपन क्या कहते हैं बेटा, ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। तो हमारे बॉडी के अंदर भी कुछ यहां पे चीजें होती है, जैसे कि न्यूट्रिएंट होंगे, ओके, उसके बाद गैसेस होंगे, उसके बाद वेस्ट सब्सटेंसेस होंगे। इन सभी को एक जगह से दूसरी जगह पे ले जाना, okay, move from one part to another part, इसे क्या कहा जाता है बेटा? ट्रांसपोर्टेशन कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? ट्रांसपोर्टेशन कहा जाता है। तो ट्रांसपोर्टेशन का हमारे बॉडी में क्या इंपॉर्टेंस है ये भी हमें जानना जरूरी है। ओके, तो यहां पर BLOOD CIRCULATION के टाइप्स देखते हैं। तो इसके लिए ट्रांसपोर्टेशन के लिए क्या लगेगा बेटा? BLOOD CIRCULATION. ये जो ट्रांसपोर्टेशन है, इस ट्रांसपोर्टेशन को अचीव करवाने के लिए क्या लगता है? इसी को अचीव करवाने के लिए लगता है बेटा BLOOD CIRCULATION. अब देखते हैं BLOOD CIRCULATION कितने टाइप का है, जहां से क्वेश्चन आ सकता है उस पॉइंट को अपन यहां पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो BLOOD CIRCULATION कितने टाइप का हो सकता है, ऐसा अगर आपको कोई पूछेगा तो आप सभी को बताना आना चाहिए कि BLOOD CIRCULATION कितने टाइप का होता है। ओके, सो बेटा there are two types of blood circular system, close circulatory system and open circulatory system. इसके यहाँ पे कुछ पॉइंट्स है, इसको अपन आ, पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला है बेटा blood circulatory system in close pathway of blood vessel. Okay, close circulation में जो ब्लड सर्कुलेट होता है वो क्लोज पाथ में होता है। Blood is circulated through the blood cavity, sorry body cavity. यहाँ पे बॉडी कैविटी में सिनेंजस, जिसको अपन साइनेंजस कहते हैं, वहां से ब्लड ट्रांसपोर्ट होता है। उसके बाद है it possess blood capillary in organs. Okay बेटा, ऑर्गन्स के अंदर यहाँ पे ब्लड कैपिलरी होती है। There is no blood capillary in it, यहाँ पे ब्लड कैपिलरी नहीं होती है। Mostly respiratory pigments is present in RBC and sometimes seen in blood plasma. यहाँ पे क्या होता है तो रेस्पिरेटरी पिगमेंट्स होते हैं जिसके कारण यहाँ पे गैसेस का ट्रांसपोर्टेशन हो पाए। यहाँ पे there is no pigments, okay, for the transportation of gases. यहाँ पे गैसेस के ट्रांसपोर्टेशन के लिए कोई ऐसा पिगमेंट नहीं होता है। उसके बाद है the medium of lymph is present between blood and cell. यहाँ पे जो मीडियम होता है एक्सचेंज करने का उसको अपन क्या कहते हैं? लिम्फ कहते हैं। क्या कहते हैं बताना एक बार, लिम्फ कहते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, डायरेक्ट ऑर्गन्स मतलब टिश्यू, सेल और गैसेस का ट्रांसपोर्टेशन एक्सचेंज होता है, मतलब यहाँ पे एक्सचेंज के लिए लिम्फ नहीं होता है। उसके बाद एग्जांपल यहाँ पे सर्कुलेशन इन अर्थवर्म, यहाँ पे क्या है अर्थवर्म का सर्कुलेशन, इधर क्या है सर्कुलेशन इन कॉकरोच, इसके ये एग्जांपल है। कॉकरोच में अगर आपने देखा तो यहाँ पे ओपन टाइप का BLOOD CIRCULATION आप पाओगे। So this is the two types of circulatory system, close circulatory system and open circulatory system. उसके बाद बेटा टाइप्स ऑफ BLOOD CIRCULATION कितना होता है? सो बेटा टाइप्स ऑफ BLOOD CIRCULATION में दो टाइप का BLOOD CIRCULATION होता है। Number one is the single circulation और number two is the double circulation. बेटा सिंगल सर्कुलेशन का अर्थ क्या है? Blood flow Only once through the heart during one cycle of passage through the body. Okay, यहां पर जो ब्लड होता है हार्ट से बस एक ही टाइम आता है और एक टाइम चला जाता है, इसलिए इसको अपन सिंगल सर्कुलेशन कहते हैं। यहां पे जो ब्लड है बेटा ये दो बार ब्लड से पास होता है। So blood flow twice through the heart during one cycle passes through the body. एक बार के लिए ब्लड दो, मतलब एक बार जो ब्लड आता है वो हार्ट से दो बार गुजरता है, उसको अपन क्या कहते हैं? डबल सर्कुलेशन कहते हैं। यहां पे क्या होता है, it occur only in fishes, ये फिशेस में आपको देखने को मिलेगा। It occur in vertebrates, okay बेटा, यहां पर आपको वर्टिब्रेट्स में देखने को मिलेगा। Only venous blood passes through the heart, यहां से ब्लड कौन सा पास होता है? वेनस ब्लड, जिसको अपन क्या कहते हैं? Deoxygenated blood. So in case of single circulation deoxygenated blood can be passes, मतलब only deoxygenated blood pumping by the heart. यहां पे क्या होता है, both oxygenated and deoxygenated blood can passes through the heart. एक बार डीऑक्सीजनेटेड ब्लड पास होगा और एक बार ऑक्सीजनेटेड होगा, तो यहां पे डबल सर्कुलेशन में दोनों होता है। तो इस प्रकार के हार्ट को क्या कहा जाता है? एट्रियोवेनम हार्ट। क्या कहा जाता है? एट्रियोवेनम या फिर एट्रियोवेनस हार्ट, इसको कहा जाता है वेनस। वेनस मतलब बेटा वेन, वेन क्या कैरी करता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो जहां पे ओनली डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप किया जाएगा उस हार्ट को क्या कहेंगे? वेनस हार्ट कहेंगे। और जहां पे दोनों किया जाएगा उसको एट्रियो वेनस हार्ट कहेंगे। तो ये बात आपको यहां पे ध्यान में रखनी है। सिंगल सर्कुलेशन में क्या होता है बेटा, यहां पर जो एनर्जी लगती है सिंगल सर्कुलेशन के लिए वो क्या लगती है? कम लगती है। इसका मतलब यहां पे जो ब्लड प्रेशर होता है वो कम होता है। इसी के साथ साथ यहां पे ब्लड का फ्लो होता है वो भी नॉर्मल होता है और इसकी वजह से यहां पे ज्यादा एनर्जी नहीं बन पाती। लेकिन क्लोज सर्कुलेशन में जो है ब्लड का सप्लाई सेल को प्रॉपर होगा, मैक्सिमम सप्लाई होगा, जिसकी वजह से बेटा वहां पे रेस्पिरेशन प्रॉपर होगा और एनर्जी ज्यादा बनेगी। एनर्जी ज्यादा बनती है तो वहां पे क्या हो सकता है, ऑर्गेनिज्म को एक्टिवली ज्यादा रखा जा सकता है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इस प्रकार का सर्कुलेशन स्पेशली हायर ऑर्गेनिजम्स में आपको देखने को मिलेगा, such as birds and mammals. तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। देखना यहाँ पे आपको रिप्रेजेंट किया गया है single circulation and double circulation, जो आपके बुक के अंदर भी दे दिया है। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये हार्ट है बेटा, ये क्या है? हार्ट है। ये सिंगल सर्कुलेशन वाला पार्ट है। तो ये सिंगल सर्कुलेशन में क्या हो गया, ये हार्ट हो गया। वन सेकेंड बता दो, ये क्या हो गया, सिंगल सर्कुलेशन में हार्ट हो गया। अब यहां पे देखना, ये जो है टिश्यू है, कैपिलरीज है, इधर से क्या आएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। इधर से क्या आएगा बेटा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा। और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है, ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां से आएगा और हार्ट में चला जाएगा। मतलब हार्ट में कौन सा ब्लड आया है, डीऑक्सीजनेटेड। और जब हार्ट पंप करेगा तभी कौन सा ब्लड पंप करेगा, डीऑक्सीजनेटेड। यहां पे ये ब्लड आ रहा है, एक ही बार हार्ट में आ रहा है और बाहर निकल के जा रहा है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, सिंगल सर्कुलेशन। उसके बाद वो गिल्स में जाएगा, गिल्स में इसका बेटा ऑक्सीडेशन होगा, क्योंकि गिल्स के पास क्या होता है, यहाँ पे ऑक्सीजन मिक्स होता है। फिर इधर आने वाला जो ब्लड है ये कैसा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। कैसा है बताना एक बार, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। और ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड फिर कहां पे चला जाएगा, सेल को मिलता जाएगा। तो इस प्रकार से हार्ट में ब्लड एक ही बार आता है और बाहर चला जाता है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, सिंगल सर्कुलेशन कहा जाता है। और इस हार्ट को बेटा वेनस हार्ट कहा जाता है। डबल सर्कुलेशन में देखना बेटा, ये चार चैम्बर का हार्ट है। टिश्यू से मतलब सेल से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड निकलेगा वो यहाँ पे ऐसा आएगा, फिर ये चला जाता है बेटा यहाँ पे राइट साइड में हार्ट के, फिर यहां से इसको पंप किया जाता है लंग्स की तरफ। अभी ये बेटा लंग्स है, ओके, लंग्स कैपिलरी है। इस लंग्स में क्या होगा, यहाँ पे ऑक्सीजन ऐड किया जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ऑक्सीजनेटेड ब्लड में कन्वर्ट किया जाएगा और वो फिर एक बार हार्ट में आएगा और फिर हार्ट से यहाँ पे बॉडी को दे दिया जाएगा। मतलब मुझे एक बात बताओ, ये जो ब्लड है एक बार हार्ट में आया, हार्ट से बाहर गया, लंग्स से फिर हार्ट में आया, फिर बॉडी को भेज दिया गया। मतलब ये जो ब्लड है हार्ट में कितनी बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, और कितनी बार बाहर जा रहा है, दो बार बाहर जा रहा है। इसका मतलब ब्लड यहां पे ट्वाइस, मतलब टू बार आ रहा है, दो बार आ रहा है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, डबल सर्कुलेशन। और डबल सर्कुलेशन में ब्लड यहां से डीऑक्सीजनेटेड भी आ रहा है और ऑक्सीजनेटेड भी आ रहा है। इसका मतलब इस टाइप के हार्ट को क्या कहा जाता है, आर्टेरियोवेनस हार्ट कहा जाता है। तो ये बात आपको यहां पे ध्यान में रखनी है, ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन ध्यान में रखना है। उसके बाद है बेटा ब्लड वैस्कुलर सिस्टम। अब हमें ब्लड क्या है पता चला, टाइप्स ऑफ, uh, ट्रांसपोर्टेशन पता चला, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के प्रकार पता चले। अब हम यहां पे देखेंगे बेटा blood vascular system. So blood vascular system में तीन चीजें बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कितनी चीजें इंपॉर्टेंट है बेटा? तीन चीजें यहां पर इंपॉर्टेंट है। वो कौन सी कौन सी चीज है? सबसे पहले तो अपन यहां पे देख सकते हैं ब्लड, ब्लड क्या है, उसके बाद देख सकते हैं बेटा हार्ट, और उसके बाद देख सकते हैं बेटा ब्लड वेसल। इतनी चीजों को हमें यहां पे प्रॉपरली ध्यान में लेना है। सो बेटा ब्लड कंपोजिशन, सबसे पहले तो हमें देखना है ब्लड कंपोजिशन। ये चार्ट आपके पास होना चाहिए बेटा। ब्लड कंपोजिशन में हम यहां पे दो पार्ट मेनली देखते हैं। पहली चीज तो इसके पास होता है बेटा प्लाज्मा, जो कि यहां पे 55% कंट्रीब्यूट करता है टोटल वॉल्यूम के, और दूसरा यहां पे होता है ब्लड कॉर्पसल्स, जिसको अपन ब्लड सेल्स भी कह सकते हैं, ये कंट्रीब्यूट करता है 45%। अब यहां पे ब्लड सेल्स में तीन टाइप के सेल्स होते हैं, आरबीसी होंगी, डब्ल्यूबीसी होगी और प्लेटलेट्स होंगे। बेटा ब्लड प्लाज्मा के अंदर क्या-क्या होता है तो आपको यहां पे पता चलेगा, वाटर होता है, उसके बाद यहां पे प्लाज्मा प्रोटीन होते हैं, और उसके बाद यहां पे अदर एलिमेंट होते हैं।
ओके, अगर आप बोलोगे सर यहाँ पे वाटर कितना होता है, तो वाटर बेटा 91% होता है। प्लाज्मा प्रोटीन्स कितने होते हैं, तो लगभग 7% होते हैं। और यहाँ पे बचे हुए 1 टू 2% क्या होता है, अदर एलिमेंट्स होते हैं। और इस अदर एलिमेंट में फिर बहुत सारी चीजें होते हैं। यहाँ पे न्यूट्रिएंट होते हैं, कंपोनेंट्स होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, रेगुलेटरी कंपाउंड्स होते हैं, उसी के साथ साथ वेस्ट मटेरियल होता है, उसी के साथ साथ बेटा रेगुलेटरी कंपोनेंट्स होते हैं। ऐसे बहुत सारी चीजें इस अदर एलिमेंट्स में आपको पाई जा सकती है। तो इतना अगर आप ध्यान में रखोगे तो आपको ये सफिशिएंट है। तो सबसे पहले बेटा प्लाज्मा, प्लाज्मा कितना पार्ट कंट्रीब्यूट करता है बेटा, तो ये यहाँ पे 55% कंट्रीब्यूट करता है। इसका जो कलर है ये स्ट्रॉ कलर का होता है, स्ट्रॉ येलो कलर जिसको कहा जाता है, स्लाइटली अल्कलाइन होता है और विस्कस फ्लूइड होता है, जिसके अंदर क्या-क्या होता है आपको यहाँ पे बताया गया है। देखना मैंने आपको कहा था इसके अंदर जो वाटर होता है बेटा, ये वाटर कितना होता है, 91% यहाँ पे वाटर होता है। उसके बाद जो प्रोटीन्स है बेटा, प्रोटीन्स में क्या-क्या है, अल्ब्यूमिन है, ग्लोब्यूलिन है, प्रो, वहां पे उसके बाद प्रोपिडिन है, उसके बाद प्रोथ्रोम्बिन है और फाइब्रिनोजन है। इनऑर्गेनिक साल्ट जो है यहाँ पे sodium, potassium, magnesium, calcium, ferrous, manganese, chloride, उसके बाद बेटा H C O three, P O three minus four, ये भी यहाँ पे आते हैं साल्ट्स वाले। अदर में क्या क्या आता है, फूड आता है, वेस्ट मटेरियल आता है, रेगुलेटरी सब्सटेंस आते हैं, एंटीकोएगुलेंट आता है, कोलेस्ट्रॉल आता है और डिसॉल्व्ड गैसेस आते हैं। डिसॉल्व्ड गैसेस में ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन है। एंटीकोएगुलेंट में हिपैरिन है, कोलेस्ट्रॉल है, एंटीकोएगुलेंट है। रेगुलेटर्स में हार्मोन, एंजाइम एंड विटामिन है। वाटर वेस्टेज के अंदर, मतलब सॉरी वाटर नहीं, वेस्ट के अंदर यूरिया है, यूरिक एसिड एयर और क्रिएटिनिन है। फूड के अंदर glucose, amino acid, fatty acid and triglyceride, इतनी चीजें यहाँ पे होती है। इधर ध्यान देना बेटा, आपके बुक में जो परसेंटाइल दिया है वाटर का, ये यहाँ पे इतना दिया है 90%। ओके, प्रोटीन जो होता है 7 टू 8% है और अदर एलिमेंट जो होते हैं ये 1 टू 2% है। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। तो ये और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्लाज्मा का कॉम्पोजिशन होता है। उसके बाद बेटा फॉर्म्ड एलिमेंट, मैंने आपको बताया था फॉर्म्ड एलिमेंट में तीन चीजें होती है, एक है बेटा आरबीसी, दूसरी होती है डब्ल्यूबीसी और तीसरी क्या होती है, प्लेटलेट्स होती है। तो इन तीनों को अपन क्या कहते हैं, फॉर्म्ड एलिमेंट कहते हैं। फॉर्म्ड एलिमेंट का और एक नाम है यहाँ पे ब्लड कॉर्पसल्स, या जिसको और एक नाम है बेटा ब्लड सेल्स। इन चीजों को आपको थोड़ा ध्यान में लेकर आगे चलना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे पोर्शन है बेटा आरबीसी। आरबीसी के बारे में थोड़ी सी डिटेल हम जानकारी लेने का प्रयास करेंगे। सो आरबीसी का और एक नाम है erythrocytes, red blood cells also called the erythrocyte. ये बेटा मोस्ट अबंडेंट सेल होते हैं हमारे बॉडी के अंदर और ये बाइकॉनकेव शेप के होते हैं और ई न्यूक्लिएटेड होते हैं। लेकिन बेटा कैमल के अंदर और लैमा के अंदर they are nucleated, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इनका कलर यहाँ पे रेड होता है क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, ऑक्सीजन कैरिंग पिगमेंट्स, जिसको अपन क्या कहते हैं बेटा, हीमोग्लोबिन कहते हैं। इसके कारण हीमोग्लोबिन के अंदर क्या होता है, फेरस, जिसके कारण क्या आता है, इसको रेड कलर आता है। इसलिए हमारे ब्लड का कलर भी क्या है, रेड है, क्योंकि हमारे ब्लड में सबसे ज्यादा अगर परसेंटेज किसका होगा तो आरबीसी का होता है।
इसका जो एवरेज नंबर दिया है बेटा 5.1 टू 5.8 मिलियन पर एमएम क्यूब, ये कहां पे होता है? मेल में होता है। और फीमेल में कितना होता है? तो फीमेल में बेटा नियरली यहां पे 4.3 टू 5.2 मिलियन पर एमएम क्यूब इतना यहां पे होता है। और इसको कहते हैं टोटल ब्लड यहाँ पे काउंट। आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना होता है? तो 120 डेज का इसका लाइफ स्पैन होता है। ये भी बात आपको यहाँ पे थोड़ी ध्यान में रखनी है। और इसके जो फॉर्मेशन का प्रोसेस है, इस फॉर्मेशन के प्रोसेस को क्या कहा जाता है? अरिथ्रोपोएसिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है बताना एक बार? अरिथ्रोपोएसिस कहा जाता है। उसके बाद बेटा आरबीसी के बारे में जो यहाँ पे बताई गई बात है, इसकी जो मेन मेन बातें हैं मैं आपको यहां पे बताने का प्रयास कर रहा हूं। आरबीसी को डिस्ट्रॉय कहां किया जाता है? तो बेटा इसको डिस्ट्रॉय लीवर एंड स्प्लीन में किया जाता है। आरबीसी को डिस्ट्रॉय कहां किया जाता है बेटा? यहाँ पे लीवर एंड स्प्लीन में, जिसको अपन ग्रेवयार्ड सिस्टम भी कह सकते हैं। ओके, इसके अंदर बेटा जब इसका काउंट यहां पे इंक्रीज हो जाता है तो इसको पॉलीसाइथेमिया कहा जाता है, पॉलीसाइथेमिया। और इसके काउंट को अगर यहां पे डिक्रीज हो रहा है तो इसको बेटा अरिथ्रो साइटोपेनिया कहा जाता है। तो हमें टर्म याद रखनी है, अरिथ्रोपोएसिस मतलब फॉर्मेशन ऑफ अरिथ्रोसाइट, पॉलीसाइथिया मतलब increase in number of RBC, erythrocytopenia मतलब डिक्रीज नंबर ऑफ आरबीसी। तो ये बात हमें यहां पे ध्यान में रखनी है। अगर अरिथ्रोसाइट्स का नंबर कम हो गया तो हमारा ब्लड कोएगुलेशन का जो वहां पे पार्ट है वो यहां पे प्रॉपरली नहीं होगा, वो डिस्टर्ब हो जाता है। इसके अंदर बेटा अरिथ्रोपोएटिन नाम का जो हार्मोन होता है, जो कि किडनी से क्या होता है, सिक्रीट किया जाता है, उससे इसका सिक्रीशन के लिए स्टिमुलेशन मिल जाता है। और ये इसका फॉर्मेशन बेटा बोन मैरो में होता है, जिसको अपन रेड बोन मैरो कहते हैं। तो आरबीसी कहां पे बनती है बेटा? रेड बोन मैरो के अंदर मिल जाती है। नेक्स्ट है बेटा यहाँ पे मैच्योर अरिथ्रोसाइट जो होते हैं, इसके पास न्यूक्लियस नहीं होता, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता और अदर कुछ वहां पे सेल ऑर्गेनेल नहीं होते, क्योंकि इसके अंदर मैक्सिमम क्या भर के रखना होता है, हीमोग्लोबिन। जितना ज्यादा हीमोग्लोबिन होगा उतनी ज्यादा उसकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी बढ़ेगी। मतलब ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए आरबीसी के अंदर के न्यूक्लियस को हटाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया को हटाया जाता है और कुछ वैसे वहां पे सेल ऑर्गेनेल्स होंगे उसको भी क्या किया जाएगा, हटा दिया जाएगा। ओके, ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है। इसके अंदर बेटा रेस्पिरेशन के लिए जो पार्ट होता है ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज, ये भी यहाँ पे किया जाता है। उसके बाद बेटा डब्ल्यूबीसी। अब डब्ल्यूबीसी जो है ये दो टाइप की होती है यहाँ पे, दो टाइप की कौन सी बेटा, ग्रैनुलोसाइट्स एंड अग्रैनुलोसाइट। पहले तो अपन इसकी यहाँ पे प्रॉपर्टी देखने का प्रयास करते हैं। तो ये कैसी होती है, तो कलरलेस होती है, न्यूक्लिएटेड होती है और इसके अंदर बेटा एमियोबॉइड यहाँ पे मूवमेंट आपको पाया जाता है। एमियोबॉइड मूवमेंट का मतलब क्या है, कैपिलरी से वो बाहर आ सकते हैं, जिसको अपन क्या कहते हैं बेटा, डायपेडेसिस भी कहते हैं। क्या कहते हैं बताना एक बार, डायपेडेसिस भी कहते हैं। तो इसके अंदर डायपेडेसिस आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। इसका एवरेज वहां पे अडल्ट के अंदर कितना काउंट होता है, तो 5000 से 11000 इतना यहां पे काउंट होता है। अगर इसका नंबर यहां पे डिक्रीज हो गया तो इसको ल्यूकोपेनिया कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा बताना एक बार, ल्यूकोपेनिया कहते हैं। और ल्यूकोपेनिया मेनली कहां पे होता है? एचआईवी, एड्स, टीबी पेशेंट्स के अंदर आपको यहां पे ल्यूकोपेनिया दिखाई देगा। ओके, उसके बाद यहां पर अगर कोई रेडिएशन के, अ, एक्सपोज में आ रहा है या फिर जिसको शॉक लगा है उसको क्या हो सकता है, यहाँ पे ल्यूकोसाइटोपेनिया हो सकता है। ये कंडीशन आपको यहाँ पे प्रॉपरली ध्यान में रखनी होगी। बात क्लियर है बेटा? यस और नो? चलो उसके बाद क्या है, temporary increase in number of WBC called the leukocytosis. अगर टेम्पररी यहाँ पे डब्ल्यूबीसी का नंबर बढ़ रहा है तो उसको क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइटोसिस कहते हैं। ये बेटा आपको इन्फेक्शन में देखने को मिल सकता है। उसी के साथ साथ प्रेगनेंसी में और न्यूबॉर्न बेबी में आपको डब्ल्यूबीसी का काउंट थोड़ा सा ज्यादा दिख सकता है, ये बात नॉर्मल है। Uncontrolled increase in number of WBC, this is called the blood cancer और it is also defined as the leukaemia. इसको क्या कहा जाता है, ल्यूकेमिया कहा जाता है। और यहाँ पे इसकी दो फैमिलीज होती है, कौन सी कौन सी होती है बेटा, सबसे पहले बताना। टाइप्स ऑफ डब्ल्यूबीसी के अंदर अपन यहाँ पे कह सकते हैं granulocytes and agranulocytes. So there are two types of WBC, granulocytes and agranulocytes. बेटा अब अपन यहाँ पे देखते हैं, सबसे पहला है न्यूट्रोफिल जो कि ग्रैन्युलोसाइट्स में आता है। So granules are very fine, large number and evenly distributed and stained with neutral stain. जिस डब्ल्यूबीसी को न्यूट्रल स्टेन से अपन स्टेन कर सकते हैं उसको न्यूट्रोफिल्स कहा जाता है। न्यूट्रो का मतलब है बेटा न्यूट्रल एंड फिल्स का मतलब है टू एफिनिटी, ओके, उसके प्रति उसको आकर्षण होना। तो इसको अपन न्यूट्रल स्टेन से यहाँ पे स्टेनिंग कर सकते हैं, इसलिए अपन इसको क्या कहते हैं बेटा, न्यूट्रोफाइल्स कहते हैं। ये नियरली 70% होता है टोटल डब्ल्यूबीसी के। इस सेल के अंदर यहाँ पे न्यूक्लियस जो होता है वो सेवरल लोब्स का होता है और स्पेरिकल होता है, और यहाँ पे 2 से 7 लोब्स न्यूक्लियस के आपको देखने को मिल सकते हैं। और यहाँ पर जो है एम्यूबॉइड मूवमेंट एंड फैगोसाइटोसिस आपको देखने को मिलेगा। किसके अंदर बेटा, न्यूट्रोफिल्स के अंदर। इसी के साथ साथ ये यहाँ पर पैथोजन को डिस्ट्रॉय करने की अहमियत रखते हैं, जिसके कारण यहाँ पे अपन कह सकते हैं इनके अंदर यहाँ पे फैगोसाइटोसिस दिख सकता है। उसके बाद बेटा यहाँ पर आपको ये पस के अंदर देखने को मिलेंगे जो कि डेड फॉर्म में होते हैं। उसके बाद बेटा डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी का मतलब और एक नाम है बेटा कैनोफिल्स, क्योंकि यहाँ पे सॉरी साइनोफिल्स, ओके, क्योंकि ये जो सेल्स है इसका साइज यहाँ पे होता है लार्ज और इसको स्टेन किया जाता है बेसिक स्टेन से, जिसका नाम है बेटा methylene blue, okay, methylene blue नाम के स्टेन से इसको स्टेन किया जाएगा। इसी के साथ साथ बेटा ये नॉन फैगोसाइटोसिस होते, मतलब नॉन फैगोसाइटिक होते, स्पेरिकल होते हैं और लगभग ये 0.5 टू 1 परसेंट होते हैं हमारे टोटल डब्ल्यूबीसी काउंट के अंदर। इसका जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस बेटा यहाँ पे ट्विस्टेड होता है। कैसा न्यूक्लियस होता है बता देना एक बार, ट्विस्टेड न्यूक्लियस होता है। तो ये बात भी हमें यहाँ पर ध्यान में रखनी है। और इसी के साथ साथ ये एलर्जिक कंडीशन में आपके बॉडी के अंदर देखने को मिल सकते हैं। उसी के साथ मतलब आपको एलर्जी होती है तो इसका नंबर यहाँ पे बढ़ा हुआ देख देख सकते हो आप। बेसोफिल के अंदर बेटा यहाँ पे तीन चीजें मेन है जिसके ऊपर एमसीक्यू बार बार आता है। यहां से क्या क्या सिक्रीट होता है, तो यहां से बेटा हिपेरिन, हिस्टामाइन एंड सीरोटोनिन, इन तीन चीजों को क्या किया जाता है, तो इसको सिक्रीट किया जाता है। So this is description require for the basophil. After that eosinophil, these all are the neutro sorry granulocytes. Okay बेटा, इसी को बेटा यहां पे अपन एसिडिक स्टेन से स्टेन कर सकते हैं और उस स्टेन का नाम क्या है, तो यहां पर है इओसिन, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, इओसिनोफिल। ये लगभग यहां पर वन टू थ्री परसेंट होते हैं डब्ल्यू टोटल डब्ल्यूबीसी काउंट के। और इसके अंदर यहां पे क्या होता है, तो ये किस कंडीशन में ग्रो करते हैं बेटा, इसके पास एंटी हिस्टामिक प्रॉपर्टी होती है, जो हिस्टामाइन सिक्रेट होता है उसके अपोजिट काम करने वाली प्रॉपर्टी इसके पास होती है। और ये आपको यहां पर डिटॉक्सिफिकेशन के लिए तैयार होते हुए दिखाई देंगे। उसके बाद नेक्स्ट है बेटा लिम्फोसाइट्स। क्या है बताना एक बार, लिम्फोसाइट्स है। लिम्फोसाइट्स क्या है, तो ये ग्रैन्युलोसाइट्स ने अग्रैन्युलोसाइट्स है। ये जो है यहां पर लिम्फोसाइट होता है, स्मॉलेस्ट है, रहता है सभी डब्ल्यूबीसी सेल के अंदर ये स्मॉलेस्ट होता है और लार्ज स्फेरिकल न्यूक्लियस होता है। टोटल डब्ल्यूबीसी के ये 25 टू 30 परसेंट इतना पार्ट कंट्रीब्यूट करता है। और इसका जो यहाँ पे फंक्शन है, ये दो टाइप के टी लिम्फोसाइट्स होते हैं बेटा, मतलब लिम्फोसाइट होते हैं, एक होता है बी लिम्फोसाइट और एक होता है बेटा टी लिम्फोसाइट। बी लिम्फोसाइट यहां पे कहां बनता है, तो बोन मैरो में बनता है, और टी लिम्फोसाइट कहां पे बनता है, तो थाइमस ग्लैंड्स के अंदर बनता है। ओके, और टी लिम्फोसाइट के यहां पर क्या होते हैं, सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी बनाते हैं, जिसके अंदर बेटा helper T cell, killer T cell, memory T cell and suppressor T cell, ऐसे चार टाइप के मेन टी सेल यहां पे तैयार होते हुए दिखाई देंगे। और यहां पर बी लिम्फोसाइट ह्यूमरल इम्यूनिटी बनाता है, बी लिम्फोसाइट ह्यूमरल इम्यूनिटी बनाता है और T lymphocyte cell mediated immunity बनाता है। तो लिम्फोसाइट्स के बारे में इतना आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद है बेटा मोनोसाइट, जो कि यहाँ पे क्या है, फैगोसाइटिक इन नेचर होता है। इसके अंदर लार्जेस्ट, सबसे लार्जेस्ट अगर कौन सी डब्ल्यूबीसी है तो वो है बेटा मोनोसाइट्स। ओके, इसका न्यूक्लियस यहाँ पे लार्ज होता है और बीन शेप का होता है, या फिर जिसको अपन किडनी शेप कहते हैं। उसी के साथ साथ बेटा ये तीन से पांच परसेंट पार्ट कंट्रीब्यूट करते हैं। और इसके अंदर अगर आप देखोगे तो मैक्रोफेज को ये एक्टिवली पकड़ सकता है, मतलब इसके अंदर फैगोसाइटिक मूवमेंट आपको देखने को मिल सकते हैं, मतलब फैगोसाइटोसिस इसके अंदर होता है। So this are the total types of WBC. Okay, अब इस डब्ल्यूबीसी को पहचानने के लिए अपन इसके न्यूक्लियस के शेप के आधार पे इसको पहचान सकते हैं। बात क्लियर बेटा? यस और नो? चलो।
<clears throat> ओके चलो नेक्स्ट थ्रोम्बोसाइट्स है बेटा। लास्ट जो एलिमेंट्स है हमारे ब्लड एलिमेंट्स के अंदर बेटा थ्रोम्बोसाइट्स है। Thrombocytes also called the platelets. अब देखना प्लेटलेट्स का जो यहाँ पे फॉर्मेट है ये क्या है, फ्रैगमेंट्स है बेटा। ये किसके, मेगा कैरियोसाइट्स के। जो मेगा कैरियोसाइट्स होता है, मेगा का मतलब लार्ज, कैरियो का मतलब क्या है बेटा, न्यूक्लियस। जो सेल का न्यूक्लियस ज्यादा लार्ज है उनके ये क्या होते हैं, तो फ्रैगमेंट्स होते हैं। इसको क्या कहते हैं अपन, प्लेटलेट्स कहते हैं। ये कहां पे बनते हैं, तो ये भी बोन मैरो में ही बनते हैं। कहां बनते हैं बेटा, बोन मैरो के अंदर ही बनते हैं। और ये स्मॉल ओवल शेप के फ्रैगमेंट सेल होते हैं और ये भी विदाउट न्यूक्लियस ही होते हैं, इनके पास भी न्यूक्लियस नहीं होता है। ये बात आपको यहाँ पे प्रॉपरली ध्यान में रखनी है बेटा। ओके, उसी के साथ साथ यहाँ पर जो थ्रोम्बोसाइट्स होता है इसका काउंट कितना है, 2.5 टू 4.5 लाख पर एम एम क्यू, इतना इसका क्या है, तो काउंट है। इसके अंदर बेटा यहाँ पे जब इसका नंबर डिक्रीज हो जाता है तो इसको क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसाइटोपेनिया कहते हैं। और इस कंडीशन के वजह से क्या होता है बेटा, हिमोरेज। हिमोरेज का मतलब क्या होता है, इंटरनल ब्लीडिंग हो सकता है, आपके शरीर में खून निकल सकता है। उसके बाद बेटा प्लेटलेट्स का एक यहाँ पे सिक्रीशन है, ये यहाँ पर ब्लड क्लॉटिंग के लिए जो इसेंशियल फैक्टर्स होते हैं वो यहाँ पे सिक्रीट करने का काम करते हैं। इसलिए प्लेटलेट्स का जब नंबर कम हो जाता है तो आपके बॉडी में ब्लड कोएगुलेशन की प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ब्लड कोएगुलेशन के लिए जो थ्रोम्बो, थ्रोम्बोसाइट्स होते हैं वो कुछ एंजाइम्स होते हैं, कुछ सिक्रीशन होते हैं, वो यहाँ पे इनिशिएट करने के लिए सिक्रीट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसका और कहाँ पे रोल होता है, तो प्लेटलेट्स का यहाँ पे थ्रोम्बस बनाने में रोल होता है। थ्रोम्बस का मतलब क्या है बेटा, यहाँ पे कोयागुलेट्स करने में इसका रोल हो जाता है। और इसके सिक्रीशन में क्या क्या आता है, सीरोटोनिन एंड वैसोसिक्रीटिन होता है, यहाँ पे ये सिक्रीट कर देते हैं। तो थ्रोम्बोसाइट्स के बारे में आपको इतना याद रखना था। So this is the blood. Next part रहेगा हमारे कार्डियक सिस्टम का हार्ट। नेक्स्ट पार्ट कौन सा है बताना एक बार, हार्ट, जिसको अपन क्या कह सकते हैं बेटा, ह्यूमन हार्ट कहते हैं। तो ह्यूमन हार्ट में अपन इसके कुछ पॉइंट्स लिखेंगे। ये क्या है, तो ये बेटा मेन पंपिंग ऑर्गन है। क्या है बताना एक बार, ये मेन पंपिंग ऑर्गन है। तो बेटा ये मेन पंपिंग ऑर्गन है। उसी के साथ साथ ये मेसोडर्मल इन ओरिजिन है। ओके, मेसोडर्मल इन ओरिजिन है। उसी के साथ साथ जो हार्ट होता है ये हमारे चेस्ट रीजन में होता है, चेस्ट रीजन में होता है। उसी के साथ साथ हार्ट के बारे में और अपन यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, इसका वेट कितना होता है, तो फीमेल के अंदर 250 टू 300 ग्राम, ओके, इतना हार्ट का वेट है। और मेल के अंदर ये होता है बेटा 300 टू 360 ग्राम, ये होता है फीमेल में।
और ये होता है मेल में। ओके, ये मस्कुलर ऑर्गन होता है और हमारा हार्ट जो है मायोजेनिक होता है। ह्यूमन हार्ट कैसे होता है? मायोजेनिक। ओके, ये ऐसा हार्ट है, इसके बारे में ये डिस्क्रिप्शन अपन कुछ यहाँ पे पॉइंट्स याद रख सकते हैं। उसी के साथ साथ हार्ट के बारे में और क्या याद रख सकते हैं बेटा, ह्यूमन हार्ट जो होता है ये चार चेंबर का होता है। ओके, इसके अंदर बेटा टू अट्रिया होती है और यहाँ पे टू वेंट्रिकल्स होती है। ओके, हार्ट का जो बेटा राइट साइड है और लेफ्ट साइड है, राइट साइड क्या करता है तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड पंप करता है और लेफ्ट साइड जो है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को पंप करता है। ओके, इतनी बातें आपको हार्ट के बारे में थोड़ी याद रखनी है। अब देखते बेटा हार्ट के बारे में कुछ यहाँ पे उसकी protective covering, heart wall. Okay, so heart wall के पास यहाँ पे तीन प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, एंडोमेट्रियम, मायोमेट्रियम और एक होता है बेटा पेरिकार्डियम। सो यहाँ पे अपन देख सकते हैं इसके पास दो ऐसी मेम्ब्रेन होती है जो कि प्रोटेक्टिव कवरिंग होती है, डबल मेम्ब्रेनस यहाँ पे पार्ट होता है। तो इस डबल मेम्ब्रेनस पार्ट को हमें थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देके याद रखना पड़ेगा। ओके बेटा, तो यहां पर अपन देख सकते हैं ये क्या है बेटा, पेरिकार्डियल कैविटी। ये क्या है? पेरिकार्डियल कैविटी। और इस कैविटी के अंदर क्या होता है? फ्लूइड होता है, जिसको अपन पेरिकार्डियल फ्लूइड कहते हैं। क्या कहते हैं बताना एक बार, pericardial fluid, pericardial fluid. और ये जो कैविटी है ये किसके बीच में बनती है? तो ये जो है बेटा इसको कहते हैं parietal layer of serous pericardium, और ये है बेटा यहां पे इपिकार्डियम। हार्ट की तीन वॉल, सबसे बाहर वाली कौन सी? इपिकार्डियम, मिडल वाली कौन सी? मायोकार्डियम, और उसके अंदर वाली कौन सी? एंडोकार्डियम। अब एंडोकार्डियम के अंदर यहां पे क्या होगा? ब्लड होगा। सो बेटा इपिकार्डियम के बाहर क्या होती है? पेरिकार्डियल कैविटी। उसके बाहर क्या होता है? पे parietal layer of serous pericardium. ये क्या है? Parietal layer of serous pericardium. और उसके बाहर क्या है? Fibrous pericardium. तो बेटा दो टाइप का पेरिकार्डियम होता है, serous pericardium and fibrous pericardium. Fibrous pericardium सबसे अंदर बाहर वाला, उसके अंदर वाला सीरस पेरिकार्डियम, और सीरस पेरिकार्डियम के अंदर होती है एक कैविटी जिसको अपन कहते हैं पराइट पेरिकार्डियल कैविटी, और उसके अंदर होता है epicardium, that is the visceral layer of serous pericardium. So बेटा Serous pericardium divided into two part, parietal layer and visceral layer. ये दो टाइप का क्या होता है, सीरस पेरिकार्डियम होता है, और इन दोनों के बीच की जो कैविटी है उसको क्या कहते हैं, पेरिकार्डियल कैविटी, जिसके अंदर होता है बेटा पेरिकार्डियल फ्लूइड। और पेरिकार्डियल फ्लूइड का काम क्या होता है, it act as a shock absorbent, also it provide the moisturise condition to the heart wall. ये हार्ट को मॉइस्चर कंडीशन प्रोवाइड करने का काम करता है और ये उसी के साथ साथ यहाँ पे शॉक एब्सॉर्बेंट का भी काम कर देता है। तो ये बात हमें यहाँ पर ध्यान में रखनी है। तो हार्ट की जो वॉल है, हार्ट की वॉल क्या है, सबसे बाहर वाली फाइब्रस पेरिकार्डियम, उसके अंदर वाली serous pericardium. Serous pericardium split होती है दो पार्ट में, यहाँ पे पराइटल लेयर और दूसरा होता है विजरल लेयर। पराइटल लेयर कहाँ होता है, फाइब्रस पेरिकार्डियम के टच में, और यहाँ पे विजरल लेयर कहाँ पे होता है, तो, अ, मायोकार्डियम के बीच में, और सबसे अंदर वाला क्या होता है, एंडोकार्डियम। तो हार्ट की, खुद हार्ट की वॉल कितनी, तीन वॉल है, कौन सा कौन सा, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। ये बेटा हार्ट की वॉल है। और प्रोटेक्टिव कवरिंग कितनी है यहाँ पे, इसके पास दो है, fibrous pericardium and parietal layer of serous pericardium. तो इतनी बातें हमें यहां पर ध्यान में रखनी है। हार्ट की वॉल के बाद external structure of human heart की बात अपन यहाँ पे करते हैं। सो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर में आप देख सकते हो बेटा, इसके पास यहाँ पे चार वेंट्रिकल्स होते हैं, ऊपर के दो ऑरिकल्स होते हैं, नीचे के वेंट्रिकल्स होते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पर क्या होता है, सुपेरियर वेना केवा जो हमारे बॉडी के अपर साइड से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट करेगा, इंफीरियर वेना केवा जो बॉडी के लोअर पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट करेगा। दोनों ओपन होती है बेटा राइट अट्रिया में, उसके बाद यहाँ पे लेफ्ट वेंट्रिकल में चला जा, सॉरी राइट वेंट्रिकल में ब्लड चला जाएगा, फिर लंग्स की तरफ चला जाएगा। हार्ट को खुद ब्लड सप्लाई करने के लिए जो यहाँ पे आर्टरी होती है और वेन्स होती है, इसको क्या कहा जाता है, coronary artery and coronary vein कहा जाता है। क्या कहा जाता है, coronary artery and coronary veins इसको हम कह सकते हैं। तो ये बेटा राइट साइड का व्यू है और ये बैक साइड से यहां पर व्यू है, इसको भी हमें याद रखना है, यहां से हमें क्वेश्चंस आ सकते हैं। बात क्लियर बेटा, यस और नो। तो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के अंदर अपन यहाँ पे कुछ चीजें हैं जिसको अपन यहाँ पे बता सकते हैं। जो ऊपर का यहाँ पे चेंबर होता है, ऊपर के दो चेंबर को क्या कहा जाता है, तो ऊपर के दो चेंबर को अपन क्या कहते हैं बेटा, अट्रिया कहते हैं। ओके, सुपेरियर जो दो चेंबर है उसको अट्रिया कहते हैं, इंफीरियर जो दो चेंबर है उसको क्या कहते हैं, वेंट्रिकल कहते हैं। और इसके साथ साथ बेटा यहां पर अगर अपन देखेंगे तो कोरोनरी सल्कस होता है, जहां से क्या निकलती है, coronary artery and coronary veins कहते हैं, जिसको बेटा अट्रियोवेंट्रिकुलर ग्रूव भी यहां पे कहा जाता है। उसके अंदर यहां पर दो वेंट्रिकल्स के अंदर यहां पे जो सेपरेशन होता है उस सेपरेशन को क्या कहते हैं बेटा, एंटेरल वेंट्रिकुलर सल्काई कहा जाता है। ओके, उससे यहाँ पे coronary artery and coronary veins यहां से निकल जाती है, जिसको अपन सल्काई कहते हैं। उसी के साथ साथ बेटा पल्मोनरी ट्रंक क्या है, सरफेस ऑफ हार्ट क्या है, ये सभी चीजें आपको प्रॉपरली पता होनी चाहिए थी। उसके बाद है जो आर्टरी है बेटा उसको मतलब अओर्टा जो है उसको यहां पे अटैच करने के लिए एक फाइब्रस बैंड होता है जिसको अपन लिगामेंटम आर्टेरियोजम कहते हैं, जो कि यहां पर pulmonary trunk and aortic arch को कनेक्ट करता है। ओके, उसी के साथ साथ यहां पे क्या होता है तो एम्ब्रियोनिक कंडीशन में ये किसका रोमिनेंट है, डक्टस आर्टेरियोसस। किसका है बताना एक बार, डक्टस आर्टेरियोसस का ये यहां पे क्या है तो रेमनेंट है। उसी के साथ साथ यहां पर अपन और एक चीज देख सकते हैं कि राइट एट्रिया क्या करता है और इंफीरियर वेना केवा क्या करता है, ये भी आप सभी को पता है। पल्मोनरी वेन जो होती है ये लेफ्ट ऑरिकल्स में ओपन होती है, डिसऑर्डर सरफेस आपको यहाँ पे पता है। इसके साथ साथ आप यहाँ पे इसको डिफाइन कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे अपन इसका डिस्क्रिप्शन देते हैं, इससे आपको पता चलेगा कि एक्चुअली क्या होता है। देखना बेटा, ये जो है ये सुपेरियर वेना केवा है, ये हमारे बॉडी के अपर पार्ट से, मतलब chest, neck and head and four limbs, यहां से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है ये यहां से कलेक्ट करती है। और इंफीरियर वेना केवा जो होता है ये हमारे बॉडी के लोअर पार्ट से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी किया जाता है। और ये कहां से कैरी किया जाएगा, एब्डोमेन से, पेल्विक रीजन से एंड लोअर लिम्ब से। ओके, यहां से क्या किया जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट किया जाएगा। अब ये दोनों ओपन कहां पे होती है, राइट अट्रिया में। ये जो है बेटा ये है right atria, both opens into the right atria which receive the deoxygenated blood. अब उसके बाद जब ये अट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में जाएगा तो यही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड चला जाता है बेटा राइट वेंट्रिकल्स के अंदर। Now right ventricle undergo contraction and this pump blood into the pulmonary arteries. कहां पे, पल्मोनरी आर्टरी। अब ये जो है पल्मोनरी ट्रंक है बेटा। Now this pulmonary trunk divided into four branches, left pulmonary arteries and right pulmonary arteries. ये राइट पल्मोनरी आर्टरी जाएगा राइट लंग्स में, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी जाएगा लेफ्ट लंग्स में, क्योंकि इधर का राइट लंग्स है, इधर बेटा लेफ्ट लंग्स है, और दोनों के बीच में क्या है, हार्ट है। तो राइट साइड की जो पल्मोनरी आर्टरी है ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट लंग्स की तरफ लेके जाएगी और ये इधर लेफ्ट लंग्स की तरफ लेके जाएगी। ओके, फिर लंग्स के अंदर क्या होगा, ऑक्सीजनेशन हो जाएगा, और उस ऑक्सीजनेटेड ब्लड को फिर कहां पे लाया जाएगा, हार्ट में लेके आएंगे। और उसको हार्ट में लाने के लिए यहां पे होती है बेटा पल्मोनरी वेन्स, और ये पल्मोनरी वेन्स इधर से आएगी राइट साइड के लंग से, ये पल्मोनरी वेन्स यहां से ब्लड को कलेक्ट करेगी लेफ्ट साइड के लंग से, और ये दोनों ओपन कहां पे होते हैं बेटा, तो यहां पे लेफ्ट अट्रिया के अंदर होती है। मतलब यहां से एक बार हार्ट के अंदर ब्लड आ गया और फिर इधर एक बार आ गया, मतलब ब्लड दो बार हार्ट में आया है, इसलिए इसको क्या कहा जाता है, डबल सर्कुलेशन। जब लेफ्ट अट्रिया यहां पे कॉन्ट्रैक्शन में चला जाएगा तो ये ब्लड यहां पे लेफ्ट वेंट्रिकल में पंप किया जाता है। जब लेफ्ट वेंट्रिकल पंप किया जाएगा मतलब कॉन्ट्रैक्ट होगा, तो इस ब्लड को अपन यहां पे अओर्टा में क्या करते हैं, पुश करते हैं, और अओर्टा से फिर आर्च ऑफ अओर्टा, ये ऊपर का सुपेरियर अओर्टा है और इसको अपन इंफीरियर अओर्टा यहां पे कहते हैं।
इसको सुपीरियर वेंट्रि इंफीरियर नहीं कहा जाता बेटा, इसके और अलग नाम है। ओके, तो यहाँ पे क्या है, बॉडी को ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई किया जाएगा। तो इस प्रकार से हमारा हार्ट क्या करता है, काम करता है। अब यहाँ पे राइट साइड में right atria and right ventricle के बीच में ये जो वाल है बेटा, इसको कहा जाता है ट्राइकस्पिड वाल। एक, दो और तीन ऐसे यहाँ पे कस्प है, इसको कहा जाता है tricuspid valve. So tricuspid valve present in between right atria and ventricle. And यहाँ पे जो है इसको कहा जाता है बेटा bicuspid valve. Bicuspid valve present in between the left atria and left ventricle. ये यहाँ पे क्या करता है, तो बैकवर्ड फ्लो को अवॉइड करता है। उसी के साथ साथ और यहाँ पे होता है सेमिलुनार वॉल। सेमिलुनार वॉल कहाँ पे होते हैं, तो आपको पूछा गया ऐसा कुछ तो आप यहाँ पे बता सकते हो बेटा। ये जो यहाँ पे पल्मोनरी ट्रंक है, इस पल्मोनरी ट्रंक में क्या होते हैं, तो ऐसे सेमिलुनार वॉल होते हैं जो कि बैकवर्ड फ्लो को अवॉइड करते हैं। और इधर ये जो अवोर्टा का ओपनिंग है, यहाँ पे भी ऐसे सेमिलुनार वॉल होते हैं जो कि बैकवर्ड फ्लो को अवॉइड करते हैं। और दो वॉल होते हैं बेटा, ये जो इंफीरियर वेना केवा है, इसकी जो ओपनिंग है, इसके ओपनिंग में भी यहाँ पे वॉल होता है जिसको कहा जाता है यूस्टैचियन वॉल। और यहाँ पे कोरोनरी साइनस की एक ओपनिंग होती है, इस कोरोनरी साइनस के ओपनिंग में भी वॉल होता है जिसको कहते हैं थिबेशियन वॉल। सो बेटा आपको ये जानकारी यहाँ पे याद रखनी, हार्ट में कितने वॉल होते हैं। सो बेटा Eustachian valve, Thebesian valve, semilunar valve, tricuspid valve and bicuspid valve, ऐसे पांच प्रकार के वाल्व हमारे हार्ट के अंदर होते हैं जिनका काम क्या होता है, बैकवर्ड फ्लो को अवॉइड करवाना। तो इतनी बातें हम यहां पे ध्यान में रख सकते हैं। बात क्लियर की बेटा, यस और नो। उसके बाद अपन यहां पे देखते हैं conducting system. Okay, conducting system. अब हमारा जो हार्ट है, हमारा हार्ट कैसे बेटा, मायोजेनिक है। कैसा है, मायोजेनिक है। दो टाइप के हार्ट होते हैं बेटा, न्यूरोजेनिक एंड मायोजेनिक। जो हार्ट न्यूरोजेनिक होता है उसको न्यूरल सिस्टम कंट्रोल करता है, मतलब ब्रेन कंट्रोल करेगा, सीएनएस कंट्रोल करेगा। और जो मायोजेनिक होता है, मायो, मायो का मतलब होता है बेटा मसल, जेनिक, जेनिक का मतलब होता है बेटा जनरेशन, मतलब वहां पे आ, पोटेंशियल डिफरेंस, यानी कि बेटा इंपल्स जनरेट करना, यानी कि बेटा वहां पे हार्ट के कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन के लिए जो एक्शन पोटेंशियल होता है उसको जनरेट करना। जो हार्ट न्यूरोजेनिक है उसके लिए जो रिक्वायरेबल एक्शन पोटेंशियल है वो ब्रेन वहां पे क्या करेगा, जनरेट करेगा, तो उसको कहा जाता है न्यूरोजेनिक हार्ट। और हमारा हार्ट है मायोजेनिक, मतलब हमारे हार्ट के अंदर ही कुछ ऐसे मसल है जिसको अपन वहां पे टिश्यू पैचेस कहते हैं, वो पैचेस मॉडिफाई होते हैं और उस पैचेस के अंदर वो एबिलिटी होती है वो खुद ही एक्शन पोटेंशियल जनरेट करे। मतलब हमारे हार्ट के मसल ही एक्शन पोटेंशियल जनरेट करने के लिए काबिल है। इसका मतलब हमारा हार्ट क्या है, मायोजेनिक है। मायो का मतलब मसल, जेनिक मतलब जनरेशन, फॉर्मेशन, जिसको अपन कह सकते हैं एक्शन पोटेंशियल को जन्म देने वाला मसल के ही पैचेस होते हैं और वो हमारे हार्ट के होते हैं। इसलिए हमारे हार्ट को क्या कहा जाता है, मायोजेनिक। देखना हमारे हार्ट के अंदर यहां पे कुछ ऐसे नोडल टिश्यू होते हैं या कुछ ऐसे टिश्यू पैचेस होते हैं जो एक्शन पोटेंशियल जनरेट करते हैं। तो सबसे पहली बात है बेटा, यहां पे एक होता है S A node. S A node क्या है अगर आपको कोई पूछेगा तो आपको बताना है बेटा, राइट अट्रिया के अंदर अपर राइट साइड, देखना ये क्या है, राइट अट्रिया, राइट अट्रिया का अपर और उसमें भी right side, so upper right side में एक ऐसा यहाँ पे, अ, पैचेस है, टिश्यू पैचेस है, जिसको क्या कहा जाता है, एस ए नोड कहा जाता है। और इस एस ए नोड का काम क्या होता है बेटा, एक्शन पोटेंशियल को जनरेट करवाना। मतलब ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट करेगा और उसी के साथ साथ ये बेटा यहाँ पे लेफ्ट अट्रिया की तरफ भेजेगा, जिसकी वजह से लेफ्ट अट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में चला जाएगा। उसी के साथ साथ राइट अट्रिया पर भी भेजेगा और उसी के साथ साथ ये क्या कर देगा और यहां पे कुछ काम करवा देगा, जहां पर अपन देख सकते हैं ये इधर भी भेज रहा है जिसकी वजह से ये कॉन्ट्रैक्शन में चला जाएगा, इधर भेज रहा है इसकी वजह से ये कॉन्ट्रैक्शन में चला जाएगा, और उसी के साथ साथ बेटा ये एवी नोड की तरफ भी एक्शन पोटेंशियल को भेज देता है। इसको बेटा पेस सेटर कहा जाता है और इसको यहां पे क्या कहा जाता है, पेस, सॉरी इसको पेस मेकर, एस ए नोड को पेस मेकर कहते हैं और इसको क्या कहते हैं, पेस सेटर कहते हैं, एवी नोड, क्योंकि इसको अट्रियोवेंट्रिकुलर नोड है, क्योंकि ये कहां पे अट्रिया एंड वेंट्रिकुल के यहां पे जंक्शन पर है, इसलिए इसको क्या कहा गया, एवी नोड कहा गया। Now this action potential received by AV node and transmitted to the AV bundle. ये किसकी तरफ भेज देगा, एवी बंडल की तरफ भेज देगा। अभी एक्शन पोटेंशियल आ गया बेटा एवी बंडल की तरफ। एवी बंडल फिर यहां पे बाइफर्गेटेड होता है दो पार्ट में, जिसको अपन क्या कहते हैं बेटा, bundle of His, right bundle of His and left bundle of His. Now this bundle of His divided into the many branches, this is called the Purkinje fibre. इसे क्या कहा जाता है बेटा, परकिंजे फाइबर्स। कुछ टीचर इसको पुरकिंजे फाइबर्स भी कहते हैं। तो ये परकिंजे फाइबर से पूरे वेंट्रिकल पर स्प्रेड होता है। जब यहां पे एक्शन पोटेंशियल आएगा तो वेंट्रिकल अंडरगो कॉन्ट्रैक्शन। सो इस प्रकार से यहां पे हमारी क्या होती है, कंडक्टिंग सिस्टम होती है। तो हमारे हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स करने के लिए जो एक्शन पोटेंशियल जरूरी है वो कहां से जनरेट हुआ, तो हार्ट के ही कुछ वहां पे मॉडिफाइड टिश्यू पैचेस है उन्होंने किया। इसका मतलब हमारा हार्ट क्या है, मायोजेनिक इन नेचर है। तो कंडक्शन सिस्टम में जो यहां पे इंपल्स जाता है ये कहां से कहां जाता है, इसके ऊपर भी सवाल आ सकता है। तो हम सबको पता है बेटा एस ए नोड से कहां चला गया, एवी नोड की तरफ, एवी नोड से एवी बंडल की तरफ, एवी बंडल से बंडल ऑफ हिस की तरफ, बंडल ऑफ हिस से परकिंजे फाइबर्स की तरफ। तो इस प्रकार से क्या होता है इंपल्स का ट्रांसमिशन, जिसको अपन एक्शन पोटेंशियल का ट्रांसमिशन कह सकते हैं। तो ये बात हमें ध्यान में रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट पोर्शन है हमारे लिए कार्डियाई साइकिल। बेटा कार्डियाई साइकिल, कार्डियाई साइकिल का मतलब क्या होता है, हमारे हार्ट को एक बार कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने में जो समय लगता है, मतलब हार्ट का यहां पे दो पार्ट में डिवीजन होता है, contraction relaxation, contraction relaxation, contraction relaxation. जब हमारा अट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में जाता है तब हमारा वेंट्रिकल रिलैक्सेशन में चला जाता है। जैसे वेंट्रिकल रिलैक्स होने लगता है वैसे का अट्रिया रिलैक्स होने लगता है। मतलब ये contraction relaxation, contraction relaxation, contraction relaxation, ये कंटिन्यूअसली चलता है। तो एक कॉन्ट्रैक्शन और एक रिलैक्सेशन को जो समय लगता है उसे क्या कहा जाता है? कार्डियाक साइकिल कहा जाता है। और हमारे कार्डियाक साइकिल को कितना समय लगता है बेटा? 0.8 सेकंड। तो कार्डियाक साइकिल कितने सेकंड का होता है? 0.8 सेकंड का होता है। अब इस 0.8 सेकंड में क्या होता है? Atrial systole, atrial diastole, ventricular systole, ventricular diastole, और यहां पे एक होता है बेटा जॉइंट डायस्टोली। मतलब ध्यान देना, देखना अब वेंट्रिकल, ये समझो मेरा लेफ्ट हैंड वेंट्रिकल्स है और राइट हैंड बेटा अट्रिया है। अब समझो अट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में है तो वेंट्रिकल कैसे? रिलैक्सेशन में। तो इस कंडीशन को क्या कहेंगे? कॉन्ट्रैक्शन को बेटा सिस्टोली कहा जाता है और रिलैक्सेशन को डायस्टोली कहा जाता है। ओके, तो अब यहां पे वेंट्रिकल डायस्टोली है और अट्रियल सिस्टोली है। जब बेटा जैसे जैसे वेंट्रिकल वहां पे सिस्टोली में चले जाएंगे, अट्रिया का क्या हो जाएगा? डायस्टोली में वो चले जाएंगे। तो हमें यही देखना है बेटा, कार्डियक साइकिल में क्या होता है? Atrial systole, ventricular systole and joint diastole. Okay, अब मुझे एक बात बताना, जब ये दोनों कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में चले जाएंगे तो एक समय ऐसा आएगा दोनों ओपन कंडीशन में रहते हैं। ओके, समझो यहां पे अब ये जो कंडीशन है वेंट्रिकुलर सिस्टोली है और अट्रियल डायस्टोली है। अब देखना ये सिस्टोली में चले जाएगा तब ये डायस्टोली में चला आता है, लेकिन अपन इसको स्लो मोशन में देखते हैं तब एक समय ऐसा आता है कि दोनों ओपन है। देखना देखना ये रिलैक्सेशन में चला जा रहा है और ये कॉन्ट्रैक्शन में, लेकिन देखना ये कॉन्ट्रैक्शन में एक रिलैक्सेशन में। ओके, अब देखना ये कॉन्ट्रैक्शन में चले जाएगा, ये रिलैक्सेशन में चले जाएगा, तब एक समय ऐसा आता है कि दोनों ओपन होते हैं, जैसे कि स्लो मोशन में देखना दोनों ओपन है। जब दोनों हा दोनों चेंबर ओपन में होते हैं तो इसको कहा जाता है जॉइंट डायस्टोली। जॉइंट मतलब क्या? दोनों, डायस्टोली मतलब क्या? ओपन, रिलैक्सेशन, तो इसको कहा जाता है जॉइंट डायस्टोली। तो याद रखना पहला है यहां पर अट्रियल सिस्टोली। अट्रियल सिस्टोली मतलब अट्रिया को कॉन्ट्रैक्शन में जाने के लिए कितना समय लगता है, या अट्रिया कॉन्ट्रैक्शन में कितने समय के लिए रहते हैं? 0.1 सेकंड। कितना? 0.1 सेकंड। दूसरा आता है वेंट्रिकुलर सिस्टोली, वो कितना होता है? 0.3 सेकंड। और बचा हुआ जो समय है वो क्या होता है? जॉइंट डायस्टोली। मतलब यहां पे 0.1, 0.3, 0.4, बचा कितना टोटल में से 0.4, मतलब जो जॉइंट डायस्टोली होता है वो कितना होता है? 0.4 सेकंड का होता है। तो इस प्रकार से हमारा कार्डियक साइकिल क्या होता है? क्लियर हो जाता है। ये बात हमें यहां पर ध्यान में रखनी होती है। तो बेटा जो कार्डियक साइकिल है, कार्डियक साइकिल है, इसको अपन तीन पार्ट में देखते हैं। अट्रियल सिस्टोली, उसके बाद बेटा वेंट्रिकुलर सिस्टोली, और उसके बाद है बेटा जॉइंट डायस्टोली। ओके, ये कितने समय के लिए होता है? 0.3 सेकंड। ये कितने के लिए होता है? सॉरी, ये होता है बेटा 0.3 सेकंड, ये होता है बेटा 0.1 सेकंड, और ये होता है बेटा 0.4 सेकंड। ये बात आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है, ओके, कार्डियक साइकिल के बारे में। उसके बाद बेटा अट्रिया, वेन एंड कैपिलरी, तीन टाइप की ब्लड वेसल्स हमारे पास होती है। सो इसके कुछ पॉइंट्स है जहां से आपको क्वेश्चन पूछने की अनुमति दी जा सकती है। तो यहां पे क्या है बेटा, आर्टरी, ये क्या कैरी करता है बेटा? It carry blood away from the heart. Vein क्या क्या कैरी करता है बेटा? Carry blood toward the heart. और यहाँ पे क्या है, लिंक टू द वेन्स। उसके बाद बेटा आउटर कोट यहाँ पे इसका क्या होता है, थिन होता है, और मिडल कोट क्या होता है, थिक होता है। यहाँ पे आउटर कोट क्या होता है, थिक होता है, और मिडल कोट क्या होता है, थिन होता है। यहाँ पे आउटर एंड मिडल कोट क्या होते हैं बेटा, एब्सेंट होते हैं। इसका लूमेन स्मॉल होता है, आर्टरी का जो लूमेन है वो कैसे होता है, स्मॉल लूमेन होता है। और उसके बाद यहाँ पे जो लूमेन है वो कैसे होता है, लार्ज होता है। यहाँ पे लूमेन कैसा होता है, वेरी स्मॉल होता है। इसके बाद यहाँ पे pure oxygenated blood is passed except pulmonary artery. बेटा आर्टरी क्या कैरी करती है, oxygenated blood except pulmonary artery. It carry deoxygenated blood except pulmonary vein. And यहाँ पे इसका क्या होता है बेटा, गैसेस एक्सचेंज में यहाँ पे इसकी मदद हो जाती है। इतनी बातें हमें ध्यान में रखनी। इसके बाद यहाँ पे सेमिलुनार वॉल क्या होते हैं बेटा, एब्सेंट होते हैं। इधर सेमिलुनार वॉल क्या होते हैं बेटा, प्रेजेंट होते हैं, जो कि यहाँ पर क्या है, बैकवर्ड फ्लो को क्या किया जाता है, अवॉइड किया जाता है। यहाँ पे वॉल क्या होता है, एब्सेंट होता है। इसके अंदर जो ब्लड फ्लो होता है वो हाई प्रेशर में होता है, इसके अंदर जो है लो प्रेशर में होता है, और यहां से प्रेशर क्या होता है, होता ही नहीं, पूरा फॉल हो जाता है। और ब्लड यहाँ पे रैपिडली फ्लो होता है क्योंकि हाई प्रेशर में होगा। यहाँ पे ब्लड का जो फ्लो है स्लोअर होता है, और यहाँ पे ब्लड का जो फ्लो है ये बहुत ही ज्यादा स्लो हो जाता है। तो इतने पॉइंट्स आपको याद रखने हैं आर्टरी के बारे में वगैरह वगैरह। कुछ डिसऑर्डर्स की बात करते बेटा, ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर का मतलब क्या है, the pressure exerted on the wall of artery after the ventricular systole. जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन में जाते हैं तो ब्लड हमारे आर्टरी में प्रेशर से फ्लो होता है, और उसके वजह से आर्टेरियल वॉल पे प्रेशर क्रिएट होता है, जिसको अपन मेजर कर सकते हैं, उसको क्या कहा जाता है बेटा, blood pressure. So what is the blood pressure? The pressure we can experience on the wall of artery after the ventricular systole called the blood pressure. बेटा नॉर्मल ब्लड प्रेशर की अगर अपन बात करें।
क्या बता रहा हूं मैं आपको? नॉर्मल ब्लड प्रेशर की बात करें तो ये कितना होता है? 120 अपॉन 80। ऊपर का होता है बेटा सिस्टोली और नीचे का होता है बेटा डायस्टोली। ओके, मतलब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन, ये यहां पे इतना प्रेशर होता है जो कि क्या है? नॉर्मल ब्लड प्रेशर है। इसको मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट है इसको क्या कहा जाता है बेटा? स्पिग्मोमैनोमीटर कहा जाता है। उसके बाद अगर एक कंडीशन है हाइपरटेंशन, उसके बाद है hypotension. Okay, hypertension, hypotension. Hypertension में क्या होता है? 180 अपॉन 120 इतना होता है। और हाइपोटेंशन में क्या होता है बेटा? 60 अपॉन 80, ऐसा यहां पे ब्लड प्रेशर होता है। तो ये कंडीशन आपको यहां पे याद रखनी है। उसके बाद आता है बेटा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। बेटा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम मतलब क्या? पेपर के ऊपर जो रिप्रेजेंटेशन है उसको कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, और जो मशीन है उसको कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। तो बेटा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ निकालने की जो मशीन है, सॉरी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम निकालने की जो मशीन है इसको क्या कहा जाता है? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। मशीन को क्या कहा जाता है? ग्राफ। हमें क्या लगता है ग्राफ मतलब अपन ग्राफ कहां ड्रॉ करते हैं? पेपर पे। मतलब पेपर पे जो रिप्रेजेंटेशन है इसको क्या कहेंगे? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ। और मशीन को क्या कहेंगे? इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ऐसा नहीं है, यहां पे थोड़ा उल्टा है। मशीन को कहा जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ और जो पेपर के ऊपर रिप्रेजेंटेशन है इसको कहा जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो यहां पे जी का मतलब है ग्राम और यहां पे जी का मतलब है ग्राफ। तो ये यहां पे मेजर किया जाता है आपके हार्ट की फंक्शनिंग। ओके, अब हार्ट की फंक्शनिंग अगर नॉर्मल होंगी तो यहां पे ऐसा कुछ आज निकल के आता है आपका यहां पे ईसीजी, ये पेपर के ऊपर का रिप्रेजेंटेशन है। अब ईसीजी पे क्या क्या है, तो सबसे पहले आप यहां पे दिखाई दे रहे होगा आपको ये पोर्शन जिसको अपन क्या कहते हैं, पी वेव कहते हैं। क्या कहते हैं बताना एक बार, पी वेव कहते हैं, जिसको क्या कहा जाता है, जिसको बेटा कहा जाता है अट्रियल सिस्टोली, अट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। उसके बाद है बेटा पी आर इंटरवल, यहां पे इंटरवल है। उसके बाद ये है बेटा क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स, ये क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स किसको दर्शाता है? Ventricular contraction. और उसके बाद है बेटा टी वेव, ये टी वेव किसको दर्शाता है? वेंट्रिकुलर डायस्टोली, वेंट्रिकुलर रिलैक्सेशन। मतलब बेटा atrial systole, ventricular systole, ventricular diastole, ये तीन मेजर कंपोनेंट्स है आपको यहां पे ध्यान में रखना है। और सेगमेंट एक है एसटी सेगमेंट और इंटरवल एक है पी आर इंटरवल। तो इतनी सारी चीजें आपको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम में दिखाई देती है, ये बात आपको ध्यान में प्रॉपरली रखनी थी। बात क्लियर है बेटा? उसके बाद क्या है, तो लिम्बिक सिस्टम है बेटा। हमारे ब्लड वैस्कुलर सिस्टम को एक यहां पे पैरेलल और सिस्टम होता है जिसको क्या कहा जाता है बेटा, लिम्बिक सिस्टम कहा जाता, सॉरी लिम्फिक सिस्टम कहा जाता है। यहां पे लिम्बिक हुआ है, लिम्फिक है बेटा ये।
लिम्फिक सिस्टम। ओके बेटा, तो लिम्फिक सिस्टम में क्या क्या होता है? लिम्फिक वेसल्स होते हैं, वहां पे नोड्स होते हैं, लिम्फिक नोड होते हैं और कुछ वहां पे ऑर्गन्स होते हैं। हमारे ब्लड सर्कुलर सिस्टम को पैरेलल और एक सिस्टम होता है हमारे बॉडी में, उसको क्या कहा जाता है? लिम्फिक सिस्टम कहा जाता है। तो इसके अंदर जो यहाँ पे ऑर्गन्स है क्या क्या है बेटा, हमारे आर्मपिट एरिया में और हमारा जो लोअर पार्ट है यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा, और नेक रीजन है यहाँ पे क्या होते हैं बेटा, लिम्बिक नोड होते हैं। उसी के साथ साथ यहाँ पे एपेंडाइजिस होता है, इसको अपन ऑर्गन कह सकते हैं। बोन मैरो है, इसको अपन लिम्बिक ऑर्गन कह सकते हैं। पियर पैचेस जो कि हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में होते हैं, जिसको अपन क्या कहते हैं यहाँ पे लिम्फिक ऑर्गन कहा जाता है। स्प्लीन जो है बेटा यहाँ पर, जिसको क्या कहा जाता है, लिम्फिक ऑर्गन कहा जाता है। थाइमस भी लिम्फिक ऑर्गन में आता है। टॉन्सिल एंड एडिनोसिन्स, इसको सॉरी एडिनॉइड्स, इसको भी अपन क्या कहते हैं बेटा, लिम्फिक ऑर्गन कहते हैं। तो ये Peyer patches, lymphic node, lymphic nodule और यहाँ पे जो वेसल्स है, ये सब बन के क्या मिलता है, लिम्बिक सिस्टम यहाँ पे बनता है। उसके बाद है बेटा यहाँ पे लिम्बिक सिस्टम के बाद हार्ट ट्रांसप्लांट, कुछ डिसऑर्डर है ट्रांसप्लांट, अगर किसी का हार्ट वहां पे फेल हो चुका है तो उसको हार्ट ट्रांसप्लांटेशन की जरूरत होती है, मतलब जो हेल्दी पीपल है उसका हार्ट उसको लगवाया जाता है। तो ये बात हमें यहां पर ध्यान में रखनी है। उसके बाद है साइलेंट हार्ट अटैक। कभी कभी आपको हार्ट अटैक आया है ये पता नहीं चलता, थोड़ा सा आपको पसीना सा आ जाता है, थोड़ी सी आपको घबराहट हो जाती है, थोड़ा सा आपको चक्कर आए जैसा होता है, थोड़ा सा आपको सफोकेशन होने के जैसा फील होता है, तो वो heart attack silent heart attack हो सकता है। उसके बाद बेटा आपको कंप्लीट हार्ट अटैक भी आ सकता है। तो ऐसा यहाँ पे साइलेंट हार्ट अटैक के कुछ यहाँ पे फंक्शंस है जो आपको पढ़ के लेने। अब ये पूरा थ्योरेटिकल पार्ट है। हाइपरटेंशन देखो, अभी अभी मैंने बताया हाई हाइपरटेंशन में बेटा अगर 140 90 अगर इतना यहाँ पे बन जाता है तो इसको अपन क्या कहते हैं, थ्रेशोल्ड हाइपरटेंशन कहते हैं। और इसके ऊपर 180 120 तक गया तो बेटा इसको अपन क्या कहते हैं, बहुत ही ज्यादा हाई लेवल का हाइपरटेंशन है, जिसके अंदर बेटा यहाँ पे जो हमारे विजरल ऑर्गन है जैसे किडनी है, रेटिना है, ब्लड्स है, मतलब ब्रेन के ब्लड वेसल्स है, किडनी है, यहाँ पे उसको डैमेज हो सकता है। ओके, तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो इसके बाद चेस्ट पेन वगैरह वगैरह ये सब यहाँ पे क्या है, इसके सिम्टम्स है। उसके बाद कोरोनरी आर्टरी डिसीज, इसको अपन कैड कहते हैं। तो बेटा यहाँ पे क्या होता है, इसको और एक नाम से जा, जाना जाता है अथेरोस्क्लेरोसिस। इसके अंदर क्या होता है, फैट और वहां पे कोलेस्ट्रॉल का डिपोजिशन होता है, कैल्शियम वगैरह इसका डिपोजिशन होता है, कहां पे, ब्लड वेसल्स के अंदर, जो कि हार्ट को ब्लड सप्लाई करती है। इसकी वजह से जो ब्लॉकेज आता है उसको क्या कहते हैं, कोरोनरी आर्टरी डिसीज कहते हैं। उसके बाद है अंजाइना पेक्टोरिस, इसको अपन एक्यूट चेस्ट पेन कहते हैं। अगर आपको हार्ट अटैक आगे चल के आ, आ सकता है तो उससे पहले जो वहां पे आपके छाती में दुखना, ये डाया हाथ थोड़ा सा ऐसा यहाँ पे बधिर हो जाना, आपको नेक रीजन में यहाँ पे दर्द होना, ये किसका सिम्टम्स है बेटा, अंजाइना पेक्टोरिस का। तो अंजाइना पेक्टोरिस के बारे में इतनी बातें हमें याद रखनी है। इसका कारण है बेटा अथेरोस्क्लेरोसिस।
ओके, अथेरोक्लेरोसिस और अर्टेरोक्लेरोसिस यहाँ पे हो सकता है इसका कारण। बाकी जो भी चीजें हैं देखना बेटा, ये जो पेन है ल-, कहाँ पे होता है, नेक में होता है, लोअर जॉ में होता है, लेफ्ट शोल्डर में होता है, और यूजुअली इसके कारण क्या है बेटा, एक्सर्शन, ज्यादा एक्सर्शन हो जाना, ओके, हमारे हार्ट की जो डिमांड है ऑक्सीजन की वो सप्लाई नहीं करना, ये सभी चीजें इसके अंदर यहाँ पे आ जाती है। तो ये अंजाइना पेक्टोरिस में याद रखना है। रिवीजन में तो ये रिवीजन ये समरी है। ओके बेटा, होमवर्क में कुछ नहीं। तो हमारा ये जो समरी लेक्चर एक बचा हुआ था, तो इस प्रकार से आप तक पहुंचाने का हमारा प्रयास था, इसी प्रकार से बेटा ये लेक्चर आप तक पहुंच गया है। सो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन करते हुए इसी जोश और एक नए अंदाज में। तब तक पढ़ते रहना और देखते रहना biology with your own and only PM sir. Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र।